तो आज की हमारी इस classes में हम आपके साथ बातशीत करने जा रहे हैं logical function के बारे में आज का जो topic हमारा है वो logical function है देख एक्सल के अंदर में हमारे पास equal है, greater than है, less than है, greater than equal to है, less than equal to है और not equal to है ठीक है, not equal to है, यह हमारे logical operator कहलाते हैं इसकी मदद से क्या कर सकते हम, जैसे यहां पर कुछ numbers है, मुझे ज़स्ट चेक करने हैं कि सारे numbers greater than 50 है या नहीं है, जैसे चेक करना है, इसके लिए आप क्या करें इसको select करके greater than 50 करके enterprise करें, आपको result यहां पर true and false में आएगा, जी हां, true and false में आएगा, लेकिन generally लोग कहते हैं कि हम इसकी इस तरह के चीए तो if formula के साथ करते हैं, तेकि if formula आपको क्या करता है कि true and false को अपने result में convert करता है, जैसे कि मान लिजिए मुझे अगर 50 से बड़ा हो तो okay अदरबाज pending करना है तो, तो यहां हम देंगे formula if और इसको select करेंगे और बुलेंगे कि यहां true को select कर लिया, फिर मैं आँ दे रहा हूं okay और फिर कॉमा करता हूं pending, okay and pending, enterprise कीजिए देखिए आपके सामने, okay और pending का आगया list, आगया जिस्ट, आगया जिस्ट, hello, जिनौल जी, तो if का use हमने क्या किया, इसको to and false को convert करने के लिए, लेकिन क्या होता है, कि लोग direct link देते हैं, अब यहीं पर कर देते हैं, if इसको select किया, greater than 50, अगर है तो okay, otherwise pending, तो यहां जो हमने greater than 50 कर दिया, इसका मतलब यह नहीं है, कि if का part है, इंड्वीजवल है, if का part हमने इसको combine किया है, अलोई जी और जान लिजी, excel के अंदर में true की value 1 होती है और false की value 0 होती है अब चलिए formula को समझते हैं कि formula क्या कैसे यूज होता है कोभी formula लगाने के लिए equal से या plus से सुरू कर सकते है माइनस से भी सुरू कर सकते हैं बड़ माइनस से result बदश जाता है इसलिए माइनस सही नहीं होगा जनरल लोग equal से करते हैं अब यसे मैंने अपने formula का initial word लिख दिया तो आप यहां देखिए यहां पे हर जो formula हरो formula जो i से start हो रहा है उसका list आ गया आप arrow की मदद से इसके उपर नीचे जा सकते हैं जैसे select करेंगे यहां पर इसका definition show करेगा राइट जिसको select करना तो select किजिए टैप की प्रेस किजिए और अप्लाई हो जाएगा और उसके बाद आप यहां इसके नीचे क्या है यह साइंटेक्स जिसको हम लोग बोलते हैं आप आसा में इंपूर्स की फॉर्मिले के अंदर कितने इंपूर्स हैं तो जितना कॉमा करेंगे दिया हुआ है तीन कॉम्टी इंपूर्स देह नहीं एक लॉजिकल टेस्ट वैल अमद है इसका मतलब है कि ओ एक वायर है जब तक उसको फिल नहीं करेंगे आप आहर नहीं निकल सकते हैं और यहां कंडिशन कितना हम दे सकते हैं क्या कितने लाइक नाव ट्वेंटिफाई इस दे वैली ओके तो हम यह बोल सकते हैं कि इस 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 ग्रेटर दैं 50 इसके आम से लगा सकते हैं तो जब तक मैं इसके अंदर अपना लॉच कर लेंगे इफ तो बोलता है कि मुझे ट्रू एंड फॉल्स दीजिए वो यह नहीं करता है कि मुझे गेंटर दैं लेकिन यहां जो हम गेंटर दैं लेजन लगाते हैं उसका रिजल्ट्रू होता है ना जालूंगा तो जो रिजल्ट आप दालोगे और शोग करें इसे इस नहीं जितने ही फॉर्मले है जैसे कि वी लुक अप की बात करें जितने भी फॉर्मले हैं सारे फॉर्मले में आपको देखेंगे कि आपको एक बिलेगा बड़ी वाइकित में इसका मतलब है कि ऑफ्सनल है एक रिक्वाइड नहीं है कि अब चलिए इस में बढ़ते हैं अब हम इसके कुछ एक्जामपल देखते हैं चोटे-चोटे एक्जामपल अब इसको देखते हैं जैसे कि मैंने यहां पर नेम डाल दिया और यहां पर मैंने डाल दी इमां क्वांटिटी और अब मुझे क्या करना है इंसेंटीव निकालना है इंसेंटीव निकालना है तो रूल एक अब मुझे इसके इसेंटीव निकालना है तो जो हमारा यहां पे जो greater than 60 है उसको multiply करना है यहां भी क्या करना है कि हमें हर हर परसन को जह है इनसेंटिव देना है लेकिन कंडीशन ही है कि अगर आप 60 से ज़्यादा लाएंगे तभी हम आपको 40 पीस्पीर कमीशन देंगे तो मुझे हर नुम्डर को 40 से मल्टिप्लाइब करना है लेकिन जो 60 से ज़्यादा है तो यहां पर इफ कंडीशन देंगे बोलेंगे यहां पर 60 से ज्यादा की बात हो रही है 60 के बड़ा और ब्रावर की बात नहीं हो रही है तो गेटर देंगे 60 ऐसा है तो क्वांटिटी मंटिप्लाइबाइबाइब 40 अधरवाइज जीरो एंडर प्रेस कीजिए आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा तो इस समान मैं बिलों जी खो है इतमी से ऑंएज रिर हिर्फ इस बीटू बेट Simmons dave डी शिटीयर से लिपिपी इस टीयक्ट्रीटें घुशला संध्या लिक्तहरी में यह पर रमेला में सम्जह नहीं अगर बीटु गेटर दें 60 है दान बीटु को 40 से मुटिप्लाइ करके रिजल्ट शो करना है अधर बदेश में इन्वर्टेट कॉमा यहां नहीं परेगा इन्वर्टेट कॉमा परता है सिर्फ टैक्स्ट में इसको हमें इन्वर्टेट कॉमा में डालना होगा इसकी अलावा किसी पी तरह की कैलिकुलेशन नमबर यह चीजन चीजों को हम डारेक्ट लालें अच्छा दूसरा यह टेक्स्ट में अभी समझो शीट नमबर वन पर जाईए यहां अगर हमें रिजर्ट देखना है कि समझो ओके और पेंडिंग मुझे रेड में दिखाना है और ओके मुझे ग्रीन में इसके लिए तो आपको फॉर्मेटिंग पार्ट है जो कि मैंने कराया हुआ आपको ओके चलिए ठीक है आई उपर है ओके यह चलिए अब अगली अगली जाओंगर के तरफ चलते हैं कि मेरे पास नेम है और स्कॉर माझने करें दिखाना है तो हमें इंवरेट कॉमा में डालना होगा बड़ नीशिया है कि अगर सिपोर गेंज थाटी थाटी से ज़्यादा इसने स्कूर किया है तब पास आएगा पास फेल आएगा तो यहां हम करेंगे इप इसको स्लेक्ट करेंगे गेंज इकाल थाटी ही और तीस और तीस से जादा रैट ऐसा हुआ तो पास पास अधर वाइ तेस्ट है इसलिए हमने इसमें इंवर्टेट कॉमा डाला तो हम नहीं डालते हैं अब आगे बढ़ते हैं अब मैं बात कर रहा हूं सिर्क्वेंस नंबर देने की अभी क्या है कि मैं यहां नाम लिखता हूं ठीक है तो मैं स्रियल नंबर दिया पूजा लिख दिया यहां पे इसका एड्रेस एफ टूंटीटू जो देना है हमने दे लिया लेकिन फूर एक्जाम्पल मुझे ऐसा कुछ करना है कि मैं नाम यहां लिख मुझे से ओम लिख के एंटर प्रेस करो और यहां सिक्वेंस नंबर खुद बखुद आ जाए तो इसके लिए क्या पर करेंगे इसके लिए हम यहां पर फॉर्म ब्ला देंगी एफ हमने बुली इस बला कि सामने वाला वैल्व अगर greater than zero है हमने greater than zero क्यों कि आप क्यों कि यह ब्लाइंग सिल है उसको एक सल greater than zero मानता ब्लाइंग को zero मानता है ब्लाइंग पे कुछ भी फिल किजिए चाहे वो नंबर हो चाहे किसी का नाम हो क्या क्रेक्टर हो वो zero से बढ़ा हो जाता है तो greater than zero it means कि उसने कुछ नंबर डाला हुआ है कुछ नाम डाला हुआ है अगर ऐसा हुआ तो उपरवाली वैलू में प्लस वान करके sequence को continue करो अतर बाइस उपर ब्लाइंग कर दो कुछ मस्कों करो तो हमने इंवर्टर को माँ ओपन अग्रोज कर दिया इसका मतलब क्या हुआ कि जहां बी कॉलर में ब्लाइंग होगा उसमें और ब्लाइंग सोगाए चोड़ देंगा तो नीचे तक इसको ड्राइंग करके रख देंगे जहां जितना तक आपको अंदाजन इंट्री करनी है अब मैं यहां पर डालूँगा इंदाज रख आ गया उदाय आ गया और एक एक आपने छोड़ दिया रो तो हाँ आपने वीडियों देखा है कि आसर दो नहीं नहीं पूछ रहो हाँ अगर आपने एक रोज छोड़ दिया तो error आए अब यह error क्यों आया पहले इसको समझें तो पार ने फॉर्मले में हमने क्या बोला कि अगर ब्लैंक चोड़े आए ब्लैंक है तो ब्लैंक तो ब्लैंक क्या है हमने इंवर्टेट कॉमा ओपन अन्ड प्लोज दिया हुगा यह वाज असर था तो इन्वर्टर को मा ओपर खोल से क्या हो गया एक टेक्स बन गया ऑट रहिए और जब नीचे जब नीचे क्या हुआ कि जब इसने प्लस किया तो एबी सीडी में प्लस वान नहीं करेगा एक्स तो गोलता है कि आपका सेर्ण अगर टेक्स पॉर्मेट में नहीं है तो मैं आप अपने रेंज में से मैक्सिमम नंबर निकाल के देता है और इसमें ब्लाइंग या टेक्स से कोई फॉर्ट नहीं पड़ता है उसको इग्णूर कर देता है कुकीया इसमें मैं करूंगा मैक्स का फॉर्मल यहां लगा रहा हूं इसकी उपर का रेंज देंगाँ यह से पहले दीच करते हो तकि जो मैं नीचे जिरिग dit तो पहला जो फिक्स रहे और दूसरा जो एक टू है ओर थी एफ और फार फार फाय दूसरे रहे होता रहा है अब जो है यहां आपके सामने आगया इसलिए रहे तो भी वो निए निए आपर यहां पर देदिया और यहां पर फिल कर दिया इसे माली इसने किसे डाल दिया तो पूरा सिक नीचे उससे नीचे पूरा सिक्वेस्ट बदर जाएगा अब यहांप चाहता हूं सिरियल नंबर जन्रेट करना लेकिन उतना में यहां समझें तो मैं यहां पर इसकनिशन दिया उप्रवाले वैल्व में प्लास वन करने पर इफ्ल में प्लास वैट्र दैन क्या है 5 आई है अगधर ऐसा है तो यहां पर क्या करते ब्लांग करो, अगर वह गेटर धन F2 है तो ब्लांग सो करो, अगर ब्लांग सो करो, अगर यहां एधर से फ़र्ट नहीं है, मुझे सी Team error को 저 कि हम यहां 53 ऑफ अप लाइक कर देंगे हमारे पास इस आप्ता है जो कि ट्रांग और अगर इसमें दो पार्ट्रब रखते एक फॉर्मृला रखतें Gold रखेंचिंट दूसा अगर फूर्मृला एर देता है तो क्या शो कि एक मतलब क्या हुआ है यहां फॉर्मूला रख दिया इसका था था इतोर और प्लाइंग होगा जब एक उत्ला हेला श्ली कि अंडिरिछंटर प्लाइं यहां कि है उसले के तर्फ मन चुर्ण ट्रहु किंद्टर आपको तो इसी प्रैक्टिस करना हो कि इससे आपको अच्छा यह नौ यह मेंशन हियर मैग्जियून जो है नहीं यहां तो हमने मैग्जियून बोला नहीं पाज अब गर 6 पी कर सकते हैं यहां यहां पर 7 करेंगे 7 तक आएगा तो 10 करेंगे तो 10 तक आएगा ठीक ठीक यह तिसकी प्रैक्टिस कीजिये अब मुझे यह जरा मुझे अब मुझे एक बादव वर्क बूक देदीजिये तो आई खेंडू सम्ट्रैक्टिस ओं ठीक है मैं थोरी दिवें में बेज कर देता हूं को यह स्चाथ